हाँ जी फ्रेंड्स, क्या हाल चाल? Welcome with kritika Saw. तो गाइस, आप लोगों ने भी अपनी लाइफ में किसी ऐसे इंसान को देखा है जिसे आप कितनी भी कोशिश कर लो, कितना भी समझा लो, कितना भी कह लो, लेकिन वो इंसान बदलता नहीं है? अगर नहीं देखा तो जनाब एंड फैमिली से ज़रूर मिल लीजिएगा। अगर आज तक उनका व्लॉग नहीं देखा है तो एक आध बार उनका व्लॉग भी देख लीजिएगा। एंड जो रिएक्शंस वीडियोस उनके ऊपर बनाते हैं, पॉडकास्ट बनाते हैं, उनके पॉडकास्ट को भी सुन लीजिएगा एंड टैली कर लीजिएगा उनके व्लॉग्स एंड रिएक्शन वीडियोस के साथ कि किस में कितनी सच्चाई है। मेरा कहने का मतलब मेन मोटिव यही है कि मतलब मैडम एंड जनाब को कितना भी बोल लो, कितना भी समझा लो, कितना भी कुछ भी पॉजिटिव चीज़ें बता दो, लेकिन ये लोग अपनी आदतों से सुधरने वाले नहीं हैं। वो एक कहावत है ना कि भैंस के आगे बीन बजाने से क्या फ़ायदा, सेम चीज़ मैडम के साथ है। अब यहाँ पे अधिकतर लोग बोलेंगे कि आप बॉडी शेमिंग कर रही हो, तो मैं बॉडी शेमिंग नहीं कर रही, मैं ये कहावत बोल रही हूँ जो कि मैडम के ऊपर टोटली सूट करती है। एंड अगर बात बॉडी शेमिंग की भी आती है तो इसमें भी कोई बुराई नहीं है, क्योंकि मैडम की बॉडी एग्जैक्टली वैसी होती भी जा रही है जैसे कि कहावत में कही गई है। तो आज का ये पॉडकास्ट स्पेशली जनाब एंड मैडम, जनाब को भी आप नहीं कह, कह सकते, स्पेशली मैडम के लिए है, because ये औरत लाइफ में कभी नहीं बदलने वाली, चाहे कितना भी कुछ भी अप एंड डाउन्स हो जाए, चाहे कुछ भी हो जाए, धरती पाताल लोक ऊपर नीचे भूकंप कुछ भी आ जाए, ये बदलने वाली नहीं है। अब आप लोग बोलोगे कि मैं ऐसा क्यों कह रही हूँ, क्या कारण है कि मैं ऐसा कह रही हूँ, तो खैर कारण तो बहुत है, लेकिन फ़िलहाल मैं कुछ ही रीज़न्स यहाँ पर डिस्कस करूँगी जो कि अधिकतर, अधिकतर लोग जानते हैं, अधिकतर लोग को पता है, इवन मैडम को भी पता है, लेकिन उसके बावजूद ये लोग सुधरते नहीं हैं। जिस तरह से एक गिरगिट बार बार रंग बदलती है ना, उसी तरह से ये मैडम बार बार कंटिन्यूअसली सिचुएशन के हिसाब से रंग बदलती रहती हैं, बदलती रहती हैं। तो मैं बता देती हूँ कि मैं किन कारणों की वजह से ऐसा बोल रही हूँ। सबसे पहले तो आप लोगों को याद होगा कि जैसे ही झलक स्टार्ट हुआ, स्टार्ट होने के बाद फर्स्ट एपिसोड हुआ, वहाँ पर जनाब ने सबसे पहले ही यही बोला कि मेरा जो मेन सपना है झलक में आने का वो ये है कि मैं दीपिका का सपना पूरा करूं और ट्रॉफी अपने घर लेकर के जाऊं, क्योंकि दीपिका मैडम भी पहले एक बार झलक में आ चुकी हैं, लेकिन वो फर्स्ट राउंड के बाद ही आउट हो गई। तो उनका जो सपना अधूरा रह गया था ट्रॉफी जीतने का, वो जनाब पूरा करेंगे झलक में एंड वो ट्रॉफी घर लेकर के जाएंगे।
बट जैसे ही वो झलक के शो को हार गए, उन्होंने लास्ट वाले अपने व्लॉग में, जो कि कम से कम 10 से 12 दिन के बाद आया, वो भी झलक के शो को हारने के बाद, उन्होंने लोगों को बद्दुआ देना स्टार्ट कर दिया। मतलब किसी के ऊपर तो थोपना है ना, किसी के ऊपर तो ब्लेम डालना है कि इस कारण से मैं हार गया, तो उसी ब्लेम को डालने के लिए जनाब ने वो व्लॉग अपलोड किया। एंड वहाँ पे उन्होंने ये सारी चीज़ें बोली कि मेरी बॉडी डांसिंग की नहीं है, मैं एक नॉन डांसर हूँ, जैसे तैसे कर कर के मैं झलक के फिनाले तक पहुँचा एंड फिर मैं जीत नहीं पाया, तो मेरा जो सपना था वो पूरा नहीं हो पाया, लेकिन मेरा जो मेन सपना था वो था फिनाले में आने तक का। एक इसके साथ साथ एक और भी सपना था वो वो जीतने का, लेकिन मेन सपना था फिनाले में आने तक का, फाइनलिस्ट बनने का। मेरा मेन सपना था कि मैं फाइनलिस्ट बनूं, तो मेरा वो सपना पूरा हो गया और एक और जो सपना था वो पूरा नहीं हो पाया। मतलब अब जब ये शो हार चुके हैं तो इन्होंने अपने पूरी की पूरी बात से ही इन्होंने पलटी मतलब पलटी मार दी, वो पूरा ही पूरा पलट गए। पहले इनका सपना सिर्फ एक ही था, ट्रॉफी जीतने का। उसके बाद सिचुएशन के हिसाब से जब ये समय बदल गया तो जनाब का दो सपना हो गया, एक फाइनलिस्ट बनने का और एक ट्रॉफी जीतने का, जिसमें से एक पूरा हो गया और एक पूरा नहीं हुआ। तो मतलब सोचिए कि ये लोग किस किस्म के घटिया इंसान हैं। तो खैर ये तो है जनाब की बात, इनकी बात तो खैर छोड़िए, ये तो इंसान हमेशा से ऐसा ही है। इनके साथ रहते रहते मैडम ने जो कारनामे किए हैं एंड मैडम जो कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग बदलती हैं, आई I mean mean, आप लोगों को याद होगा कि कुछ टाइम पहले जब मैडम का इंटरव्यू आया था, जब वो प्रेग्नेंट थी, जब रूहान हुआ नहीं था, उनका seven to eight month I think चल रहा था, उस टाइम पे जो इंटरव्यू आया था उसमें मैडम ने क्लियरली क्लियरली ये बात बोली थी कि उनके ब्लैक पैचेस हैं उनके चाइल्डहुड के साथ, यानी उनके बचपन के साथ में। तो बचपन में इंसान किसके साथ रहता है? माँ बाप के साथ। तो माँ बाप के साथ में उनके ब्लैक पैचेस हैं, इस वजह से उनका उनके माँ बाप के साथ में रिश्ता कुछ अच्छा खासा था नहीं, आना जाना कुछ होता नहीं था। जैसे ही रूहान हो गया तो रूहान को संभालने के लिए एक नैनी चाहिए थी, तो उसने अपनी मम्मी को पुणे से बुलवा लिया। उनके फ्रेंड्स, उनके रिश्तेदार, उनकी फैमिली, उनका बैकग्राउंड, उनका एनवायरनमेंट सब कुछ छोड़ छाड़ करके उनको मुंबई बुला लिया, एक स्ट्रेंजर की तरह अलग से बैकग्राउंड में रहने के लिए, अलग एनवायरनमेंट में रहने के लिए। पूरी मुस्लिम फैमिली से भरी हुई पूरी फैमिली में एक हिंदू को बुला लिया रहने के लिए। एंड जिस हिसाब से ये लोग रहते हैं उस हिसाब से उनको भी रहना पड़ता है मजबूरी में, because वो कुछ कर भी नहीं सकते क्योंकि माँ है एंड माँ का तो फ़र्ज़ माँ तो वो होती है कि वो अपने हर हाल में अपने बच्चे की हर चीज़ में सपोर्ट करती है, चाहे वो सही हो वो गलत हो। तो खैर वही चीज़ उनकी माँ अपनी तरफ से पूरे एफर्ट्स डाल करके करने लगी एंड मैडम साहिबा ने उन्हें बुला लिया। एंड उस समय उस समय ब्लैक पैचेस ख़त्म हो गए because सब रूहान को संभालने वाला कोई नहीं था। उसकी दादी उसको छूती तक नहीं है, इवन मैडम खुद किसी को बच्चे को नहीं देती है, ना सबा को, ना गुटका किंग को, ना ही किसी और को, किसी को ये बच्चे को छूने ही नहीं देती है। सिर्फ इसकी माँ ही है जो कि बच्चे को चौबीस घंटे संभाले रहती है। तो घर के अंदर आपको सब कुछ पता है कि आपका घर का एनवायरनमेंट क्या है, कहाँ कैसा सामान है, कहाँ पर क्या चीज़ें हैं, कहाँ क्या सुविधा है, क्या क्या आपको सब कुछ फुलफ़िल करने के मतलब सब कुछ आपको सुविधाएं मिली हुई है, तो आपको बच्चे को संभालने में प्रॉब्लम हो रही है, तो आपने अपनी माँ को बुला लिया। लेकिन अभी जब मैडम साहिबा दुबई गई हैं तो बच्चे को कौन संभालेगा? मतलब ये औरत इतनी बड़ी चालाक है कि दुबई गई है तो क्या ये अपनी माँ को अपने साथ लेकर के नहीं जा सकती थी? वहाँ पे बच्चे को कौन संभालेगा? दुबई में तो आपको कुछ भी नहीं पता ना, मतलब आपके अकॉर्डिंग तो आपका वहाँ पे घर सेटअप नहीं ना किया हुआ है कि हाँ आपको पता है कि आपका सारा सामान कहाँ है, सारी चीज़ें कहाँ हैं, आपको जो ज़रूरत लगेंगी वो कोई दूसरा भी कर करके देगा। यहाँ पे तो धर्म दादा चौबीस घंटे इनके आगे पीछे लगे हुए रहते हैं, मैडम को खुद कुछ करना भी नहीं होता। लेकिन दुबई में तो ये सारी चीज़ें नहीं होंगी, वहाँ तो खुद ही बनाना होगा खाना पीना, अगर खुद का बना हुआ खाना है तो। अगर घर का इंडियन फूड खाना है तो आपको खुद ही बनाना होगा, एंड अगर बाहर का खाना है तो तो खैर रेडीमेड आपको मिल ही जाएगा। लेकिन बच्चे के लिए, बच्चे के लिए तो आप बाहर का खाना ये नहीं अवॉइड करोगे ही ना, बच्चे को तो बाहर का खाना नहीं दोगे आप, उसको घर का ही दोगे। उसके लिए आपने स्पेशली प्रेशर कुकर ख़रीदा था जा कर के मॉल से। तो यहाँ पर बच्चे को भी संभालना है, उसका खाना भी बनाना है, घूमना भी है, शॉपिंग भी करना, मतलब सब कुछ करना है। तो फिर बच्चे को कौन संभालेगा? इवन साथ साथ व्लॉगिंग भी करनी है। तो व्लॉगिंग के लिए तो खैर एक पर्टिकुलर पर्सन इन लोगों ने ले करके गए हुए हैं, जो इनकी एडिटिंग करता है उसको ये ले करके गए हैं। लेकिन बच्चे को संभालने के लिए रूहान को कौन संभालेगा? तो सिर्फ और सिर्फ अपनी इंजॉयमेंट की मैडम को पड़ी है। अगर इनको बच्चे की पड़ी होती तो ये ज़रूर अपनी मम्मी को लेकर के जाती, या फिर अगर मम्मी की पड़ी होती तो मम्मी को साथ में लेकर के जाती कि चलो मेरे साथ साथ मम्मी भी इंजॉय कर लेगी, रूहान के ही बहाने, रूहान को संभालने के लिए ही बहाने, लेकिन मम्मी भी कर लेगी। लेकिन ये औरत इतनी गई गुजरी है, इतनी मतलब मैं क्या वो वर्ड यूज़ करूँ, मतलब इतनी बुरी है कि अपने आगे कुछ नहीं दिखता है इसे कि जो मेरे साथ चौबीस घंटा रहती है, जो मेरी माँ चौबीस घंटे मेरे बच्चे को संभालती है, मैं आज दस दिन के ट्रिप पे जा रही हूँ तो मैं उन्हें अपने साथ लेकर के नहीं जा रही हूँ। सोचने वाली बात है कि ऐसी लड़की को इतनी अच्छी माँ कैसे मिल गई, मतलब गजब की लड़की है। सिचुएशन के हिसाब से बदलते रहना बदलते रहना इनकी आदत हो चुकी है। एंड आप इन्हें कितना भी कुछ भी कह लो ना, ये सुधरने वाली नहीं है। मतलब गिरगिट की तरह रंग तो बदलना है, लेकिन वापस अपने रंग में नहीं आना है, हमेशा रंग बदला हुआ रंग ही लेकर के चलना है।
ऐसी औरत है ये। तो मेरा आज का ये पॉडकास्ट बनाने का मेन मोटिव, मेन कारण यही था जो मैंने आप लोगों को बोला कि क्या कारण है, मैं बताऊंगी। वो कारण यही था कि ये कितनी बुरी औरत है कि अपनी सुविधा के लिए, अपने इंजॉयमेंट के लिए अपनी माँ तक को छोड़ सकती है। तो फिर इस पे आप क्या ही भरोसा करोगे। इवन जब इसने अपनी औलाद को छोड़ दिया तो फिर माँ को छोड़ना तो खैर कोई बड़ी बात नहीं है इसके लिए। तो बस आज का ये पॉडकास्ट इसी टॉपिक के ऊपर था। आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरा जो रीज़न है एंड मुझे जो लगा वो किस हद तक सही था और किस हद तक गलत था। तो आज का ये पॉडकास्ट हम यहीं पर एंड करते हैं। बहुत जल्द मिलूंगी आप लोगों से मैं नेक्स्ट पॉडकास्ट पे। सो गाइज़, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको आज का पॉडकास्ट अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा एंड अगर चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Have a nice day. Bye bye.